हेलो दोस्तों, stock analysis में आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कुछ ब्रेकआउट स्टॉक के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ब्रेकआउट स्टॉक मतलब इसमें ट्रेंड जो है अभी अप ट्रेंड पर देखने को मिलेगा। वो सारे स्टॉक जो है काफ़ी ज़्यादा बुलिश में अभी देखने को मिल रहे हैं। और यहाँ पे दोस्तों आप समझिए, अप ट्रेंड स्टॉक मतलब स्टॉक के अंदर आपको दो ही तरीके का ट्रेंड देखने को मिलता है। नॉर्मली दोस्तों दो ही तरीके का ट्रेंड देखने को मिलता है, एक है अप ट्रेंड और एक है होता है डाउन ट्रेंड। तो देखिए यहाँ पर दोस्तों उसी के साथ ही साथ एक साइड वेज भी देखने को मिलता है। लेकिन ये स्टॉक के बारे में आज के वीडियो में जो स्टॉक के बारे में आपको बताने वाले हैं, तो नॉर्मली उस स्टॉक के अंदर आपको ब्रेकआउट पैटर्न देखने को मिलेगा। ब्रेकआउट मतलब स्टॉक के अंदर काफ़ी बड़ा डाउनफॉल हो चुका था, फिर अभी फिलहाल अभी के लिए दोस्तों इसी रेंज से स्टॉक ने ब्रेकआउट लेकर यहाँ पे एक अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है हायर हाई ट्रेंड फॉर्मेशन के साथ। तो समझिए दोस्तों यहाँ पर जब भी चार्ट के ऊपर ब्रेकआउट हो जाता है तो उसके बाद वो सिग्नल जो होता है ना काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथफुल सिग्नल होता है, यानी कि दोस्तों आगे चलकर वो स्टॉक जो है एक अच्छा खासा प्राइस तक ऊपर जा सकता है। तो देखिए स्टॉक थोड़ा सा गिरता है, फिर उसके बाद एक नया हाई बनाता है। तो यहाँ पर अगर आप ट्रेड लेते हो कोई भी छोटे मोटे करेक्शन के बाद, तो आपको एज ए स्विंग trade हो या फिर इंट्राडे हो या फिर लॉन्ग टर्म में हो, तो आपको एक अच्छा खासा मुनाफा हो सकता है। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम गवाए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आपको एक रिक्वेस्ट है, अगर इस चैनल पर आप फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस करके ऑल का ऑप्शन जरूर सिलेक्ट कर लीजिए। तो फिलहाल में दोस्तों अगर आपका कोई भी डाउट हो तो कमेंट में आप बता सकते हैं, आपको जल्द से जल्द रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो को दोस्तों बिना स्किप के एंड तक देखते रहेगा। तो फिलहाल में दोस्तों आगे बढ़ते हैं, चलते हैं सबसे पहले स्टॉक के ऊपर। तो सबसे पहले स्टॉक का नाम है Jindal world wide limited. 430 पे स्टॉक का प्राइस अभी है। यहाँ पे कंपनी का मार्केट वैल्यूएशन 8584 करोड़ का है। ये जो कंपनी है ना, देखिएगा दोस्तों यहाँ पर ये जो कंपनी है fabric premium shirting yarn dyeing bottom weight home textile के ऊपर ये कंपनी काम कर रहा है। तो यहाँ पे अगर कंपनी का चार्ट पैटर्न आप देखोगे बहुत ही बड़ा इसमें डाउनफॉल देखने को मिला था। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा डाउनफॉल देखने को मिला था और उसके बाद यहाँ पर एक बटन फॉर्मेशन हुआ, फिर उसके बाद स्टॉक ने इसी रेंज से ब्रेकआउट ले चुका है। थोड़ा सा दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर स्टॉक ने इसी रेंज से ब्रेकआउट ले चुका है और उसके बाद आप ट्रेंड देखिए किस तरीके का देखने को मिल रहा है। थोड़ा सा गिरता है फिर उसके बाद एक नया हाई देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको ध्यान क्या रखना है दोस्तों, स्टॉक के अंदर जब भी छोटा सा करेक्शन होगा फिर उसके बाद इसमें आप खरीदारी बना सकते हैं और एज ए स्विंग trade में इसमें आप अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं। और उसके बाद नेक्स्ट स्टॉक की बात करें और उसके अलावा अगर कंपनी का और पैरामीटर आप देखोगे, इसमें शेयर होल्डिंग पैटर्न पर कंपनी अच्छा है, एफ I I और प्रमोटर का अच्छा होल्डिंग देखने को मिलता है। और उसके बाद यहाँ पर दोस्तों कंपनी का फाइनेंशियल ग्रोथ की अगर बात करें तो कंपनी का सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ और स्टॉक प्राइस ये में अच्छा खासा तेजी देखने को मिलता है दोस्तों, एक साल से लेकर दस साल तक। तो नेक्स्ट स्टॉक का नाम है H G C logistic limited logistic sector से कंपनी बिलोंग करता है, लॉजिस्टिक का एक कंपनी काम करता है। अगर आप देखोगे ये company LPG and chemical product के ऊपर कंपनी काम कर रहा है। पेट्रोलियम देख सकते हैं दोस्तों, एलपीजी और केमिकल प्रोडक्ट के ऊपर ही कंपनी काम कर रहा है। यहाँ पे कंपनी का मार्केट वैल्यूएशन 2171 करोड़ का है। और उसके अलावा आप देखोगे कंपनी का फाइनेंशियल ग्रोथ यहाँ पे अच्छा देखने को मिलता है दोस्तों एक साल के अंदर। टीटीएम में देखिए सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ अच्छा खासा देखने को मिलता है और स्टॉक प्राइस ये भी अच्छा है। पिछले एक साल से लेकर दस साल तक आप अच्छा खासा रिटर्न दिया है। और टेक्निकली अगर बात की जाए तो एक साल के अंदर आप देख सकते हैं स्टॉक ने 50 डे मूविंग एवरेज से बहुत ही अच्छा सपोर्ट लिया है। जब से इसी रेंज से ब्रेकआउट लिया है फिर इसके बाद स्टॉक नीचे गिरने का नाम ही नहीं ले रहा है। देखिए दोस्तों 50 डे मूविंग एवरेज से स्टॉक ने बहुत ही अच्छा सपोर्ट ले रहा है। तो यहाँ पर भी आप 50 डे मूविंग एवरेज के ऊपर कंसिडर कर सकते हैं। अगर यहाँ से स्टॉक मिलता है, जब भी 50 डे मूविंग एवरेज के आसपास आता है तो उसके बाद थोड़ा बहुत इसमें तेजी होकर एक नया हाई देखने को मिलता है। तो इस नज़रिए से दोस्तों इस स्टॉक के ऊपर आप जरूर फोकस रख सकते हैं। और नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट स्टॉक है उषा मार्टिन लिमिटेड। ये जो कंपनी है यहाँ पर एक company steel wire stand wire ropes cords related accessories ये सब प्रोडक्ट का कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करता है। और उसके अलावा भी बहुत सारे वायर से रिलेटेड प्रोडक्ट है जिसका ये कंपनी सेल कर रहा है और डिस्ट्रीब्यूटिंग कर रहा है। यहाँ पे कंपनी का मार्केट वैल्यूएशन आप देखोगे फाइव थाउजेंड करोड़ के आसपास है। और यहाँ पे चार्ट पैटर्न आप देखिए दोस्तों, स्टॉक इसी रेंज से कंसोलिडेटेड कर रहा था और जब ब्रेकआउट किया आप देख सकते हैं स्टॉक ने जब ब्रेकआउट किया तो इसी लेवल से स्टॉक ने एक अच्छा खासा तेज़ी बना चुका है। तो यहाँ पर आपको समझना है दोस्तों, जब भी स्टॉक इसी रेंज के आसपास आएगा तो यहाँ पर आप खरीदारी के लिए सोच सकते हैं। और एक और बात दोस्तों देखिए, स्टॉक ने 50 डे और 200 डे मूविंग एवरेज से बहुत ही अच्छा सपोर्ट लिया है। खास करके 200 डे मूविंग एवरेज से बहुत ही अच्छा सपोर्ट लिया है। जब भी आया है 200 डे मूविंग एवरेज के आसपास, फिर उसके बाद एक बहुत ही अच्छा खासा बाउंस बैक देखने को मिला है। तो इसी नज़रिए से भी दोस्तों इसी लेवल के ऊपर आप जरूर फोकस रख सकते हैं एज ए लॉन्ग टर्म के लिए। जब भी स्टॉक इसी के आसपास आएगा तो यहाँ पर आप खरीदारी करने के लिए सोच सकते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर। नेक्स्ट है साटिन क्रेडिट केयर। यहाँ पे देखिए एक कंपनी एनबीएफसी सेक्टर से बिलोंग करता है। ज़्यादा कुछ डिटेल्स में नहीं जाएंगे, सिर्फ आप टेक्निकली आप देखिए दोस्तों, स्टॉक के अंदर एक बहुत ही अच्छा ट्रेंड देखने को मिल रहा है। ज़्यादातर स्टॉक जो है 50 डे मूविंग एवरेज से बहुत ही अच्छा सपोर्ट ले रहा है। जब भी इसमें गिरावट होता है तो यहाँ से बाउंस बैक देखने को मिलता है। तो इसी नज़रिए से इसके ऊपर भी आप जरूर फोकस रख सकते हैं। जब भी स्टॉक का price 50 day moving average के आसपास आएगा तो वहाँ पर आप दबा के खरीद सकते हैं। और अच्छा होगा दोस्तों स्टॉक अगर 200 डे मूविंग एवरेज के ऊपर मिलता है तो वहाँ से आप आँख बंद करके इसमें खरीदारी बना सकते हैं। और ये भी ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये जो एक स्टॉक है ना, एक penny stock है और जितना ज़्यादा इसमें अच्छा रिवार्ड रिस्क रहता है उतना ही ज़्यादा इसमें अच्छा रिवार्ड भी मिलता है। यहाँ पे एक नेगेटिविटी है दोस्तों, अगर आप देखिएगा यहाँ पर कंपनी का सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ जो है काफ़ी अच्छा देखने को नहीं मिलता है, नेगेटिव में है। और उसके साथ ही साथ यहाँ पर आप देखिएगा प्रमोटर का होल्डिंग जो है इसमें 39% का होल्डिंग है और एफ I I और डी I I इसमें दबा के खरीदा रखा है। अगर यहाँ पे शेयर होल्डिंग पे पैटर्न पे देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आपको देखने को मिलेगा। तो नेक्स्ट स्टॉक की बात करें, नेक्स्ट है दोस्तों I D F C first bank. Normally ये जो बैंक है दोस्तों मुझे पर्सनली बहुत ही अच्छा लगता है, क्योंकि इसमें हाल ही में जो rally है ना, हाल ही में बना है। देखिए पहले स्टॉक के अंदर एक बहुत ही बड़ा डाउनफॉल हुआ था, थोड़ा सा यहाँ पर आप कंसिडर करिएगा, एक बहुत ही बड़ा डाउनफॉल हुआ था। फिर उसके बाद यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा ट्रेंड देखने को मिला है इसी लेवल से लेकर इसी लेवल तक। तो नॉर्मली अभी तक तो स्टॉक के अंदर एक मेजर करेक्शन नहीं हुआ है, मेजर प्रॉफिट बुकिंग नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी बीच बीच में इसमें देख सकते हैं टू हंड्रेड मूविंग एवरेज से बहुत ही अच्छा सपोर्ट लिया है। तो इसमें जो है ना 100 की टारगेट देखने को मिल सकता है आगे आने वाले वक्त में। तो मेरे ख्याल से दोस्तों अभी के टाइम पे आप इसी लेवल के ऊपर फोकस रख सकते हैं। नॉर्मली इसमें तेज़ी हो रहा है अभी के टाइम पे, लेकिन आगे आने वाले दिनों में स्टॉक का जो प्राइस है 100 के लेवल देखने को मिल सकता है। तो इस स्टॉक के ऊपर भी आप जरूर फोकस रख सकते हैं एज ए स्विंग trade में। और शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। प्रमोटर के साथ साथ एफ I I और डी I I इसमें बहुत ही अच्छा होल्डिंग देखने को मिल रहा है। तो एफ I I की बात करें दोस्तों काफ़ी ज़्यादा इसमें बुलिश है, स्टॉक को लेकर काफ़ी ज़्यादा बुलिश है। और यहाँ पे जो बैंक है ना दोस्तों, ये जो कंपनी है अपने कारोबार में बहुत ही ज़्यादा सुधार लाया है, जिसके चलते आगे आने वाले दिनों में यह मल्टी वगैरह बनने का हाई चांसेस रहता है। तो आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही, और आज के वीडियो में दी गई जानकारी सिर्फ आपके एजुकेशनल पर्पजेज़ के लिए थे। तो अगर आप कोई भी trade लेते हो तो आप भी अपनी तरफ से अच्छे से एनालिसिस करके आपके फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके करिएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।